सब्सक्राइब कर दो हमारे रीट्यूब चैनल जीपी एडवाइस और दबा दो इस बैल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए नमस्कुत दोस्तो आस वी का हमारे प्रूटिचन जीपेड़ेस में वबस सवागत है तो दोस्तो आप मैं बहुत सच्छन पुछा कि सर मोडेरेशन पॉलिसी इस बार है या नहीं वैस्ते तो गाईज मैं इस टॉपिक पर पहले वीडियो बना चुक हूँ लेगिं बहुत सच वीडियो बना रहा हूं गाइस moderation policy के लिए के बहुत सारे question पुछे बट दो common question थे पहला question तो गाइस बुचा कि सर moderation policy इस बार है या नहीं दूसरा question ये बुचा कि सर moderation policy cbsc officially वापस क्योंनी start करती और इस साल तो इतनी ज़्यादा बच्चों को problem face करनी पड़ी तो इस साल वाप आपस cbsc moderation policy क्योंनी start कर रही तो गाइस दोनों को सब्सक्राइब को बताऊंगा बट गाइस आप सभी से एक request इस वीडियो पूरी एंट तक देखो कि तभी उसको गाइस देखो में आप सब्सक्राइब को सब्सक्राइब तो ये बता दूं कि moderation policy है इस बार और वो हर साल हो से ये पुस्ते सर अन ओफेशली चला रही तो ओफेशली क्यों नी start करती तो गाइस इसका भी answer simple है moderation policy बंद करवाने वाला cbsc नहीं था cbsc ने खुद ने बंद नहीं करी थी moderation policy को moderation policy तो state board है कुछ 31 state board ने government को और high code को complain गरी थी cbsc के regarding cbsc moderation policy देखिए बच्चों को बहुत और high code ने 2017 के अंदर अप्रेल 24 को moderation policy को abolish कर दिया था यह गाइस जो मैं आपको जान करी बता रहा है मैं गूगल से collect करी और कुछ टीचर से मेरे जान पेचान से जान पेचान के उन से पूछ है गाइस इधर मैं आप सभी को बात बता दूं कि 2017 के अंदर moderation policy बंद जरूर हो जाद अब चपने जाते लास्ट यह कर चेक कर लो बच्चों के जो physics एक्जाम था बहुत खराब गया था बहुत बच्चों का एक्जाम खराब था तो भी बच्चों के 95 मार्क सक गए है और बहुत सारे श्ट्रेंट के 95 गए है मतलब इससे अपनों यह पता लगता है कि हर स साल moderation policy के लिए सीबीशिय को बोलना पड़ता है अपनों को मतलब अपनी तरफ से लड़ाई करने पड़ती सीबीशिय से की मेरे को moderation policy हर बार दो हर बार सीबीशिय को बताए कि इस साल हालात खराब है तो सीबीशिय अपना अपनी तरफ से moderation policy बच्चों को extra bonus marks वगेड़ा दे बता रहा हूँ बहुत सारे लोग है जो कहते हैं कि Twitter पे trending करो moderation policy वापस लाओ moderation policy वापस लाओ तो guys जेखो इस तरीके से आप करोगे आप कोई loss है loss होने कारण guys जेखो simple है CBSC officially तो ला नहीं सकती क्योंकि state board खड़े है state board कहेगे कि बिमारी से हमारे बोड को भी नुकसान हो है हमें हमारे बच्चों को भी नुकसान हो है तो हमारे student के result है उसमें moderation policy हमने तो दी नहीं तो CBSC के student क्या इस तरीके बास state board कहना start कर देगे क्योंकि आप सभी को पता ही कई सारे state board है जिनका result आ चुका है हर एक state board ने moderation policy नहीं लगाई तो अगर CBSC अब officially announcement करती की moderation policy हम वापस रहा रहे है तो सारे state board यही कहेगे कि हमारे student को तो moderation policy नहीं मिली बिमारी का नुकसान हर एक board को पढ़ाए हर एक student को पढ़ाए तो सिरफ moderation policy CBSC क्यों मिले सारे state board को भी officially announcement करो इस टाइब की इस तरीके से चालू हो जाएगा अब गाईज एक को simply बता रहा हूँ un-officially CBSC जो करी हो कर रही है CBSC बच्चों को benefit देगी अपनी तरह से हर साल देती है आप कुछ सोचों हर सा CBSC बोलना तोना पड़ता है हर सा 12 उननीस का बैस सा 12 ठालक बैस सा मेरे को यूटूब पे चार साल हो गई है आप चैक कर ले ना मेरे यूटूब पे चार साल हो गई है हर साल बच्चे moderation policy से पास होते है बहुत अच्छा score करते है अपनों कहने के जुरूत ही नहीं पड़ते है क्या CA का कुछ हुआ वो हटा दूसरी चलो आप लेटेस्ट बात करते है अपने थर्ड यर के तो college के च्ट्रेंड है वो इतना trending में चला रहे है कि थर्ड यर के च्ट्रेंड को exam मत कर आओ कोवीड के इंदर exam मत कर आओ क्या थर्ड यर वालों के exam cancel हुए थर्ड यर वालों के exam करवा रहे गाईज यह थो सारे board है वो अपने according चलते है चलो आप सारी बाते छोड़ो अपनों ने इतना कोशिश की कि cancel exam, cancel exam, cancel exam CBS ने अपनी बात मानी CBS ने किसकी सुनी सुप्रीम कोड की गाईज देखो मैं आप सभी को जोब बताता हूँ वो मैं अपने experience की बेस पर बताता हूँ और knowledge की बेस पर बताता हूँ मैंने जून 3 को कह दिया था कि CBS की exam cancel होगे जून 3 को मैंने कह दिया था जब मैंने जून 3 को यह बात बोली थी देखो गाईज मैं जिरह आप सभी का भला चाहता हूँ इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ सांद रहो CBSC आप सभी के भले के लिए करेगी अगर CBSC इस टाइम की देखो एक CBSC center board है उसका result खराब आएगा तो government से पूछा चाहेगा कि इस टाइब के हालात में बच्चों को extra marks दिये जाने चाहिए थे अभी थोड़े दिन पहले HRD minister लाइव आये थे G News पर आप चेक कर सकते हो उदर जी नियूस के तो anchor है उन्होंने भी बोला कि क्या बच्चों को benefit दे जाएगे तो HRD minister ने approve किया थे इस पर कि बच्चों को कोई भेदवाव नहीं मिलेगा उनको benefit दिया जाएगा North East वा लोग साथ में और आपके साथ में partiality हो रही है तो उस कारण से भी आपको moderation policy मिलेगी बहुत कारण है लेकिन CBSE unofficially ही तरीके से दे सकते है अगर officially तरीके से देगी तो सारे state board आके खड़े हो जाएगे कि हमें चाहिए हमें चाहिए हमें चाहिए और अपने trending में चलाएगे यह चिजों को trending में करना start कर देगे तो जना यही कहएगा जब CBSE का result आएगा सब यही कहएगा कि CBSE वाला है इसको तो moderation मिला होगा इसलिए बच्चा पास होगा सब इस तरह की value खतम होगी CBSE board की किसकी value down होगी CBSE board की किसकी मतब आपको loss होगा loss किसको student को इसलिए मैं guys आप सभी को कह रहा हूँ मैं किसी को target नहीं करा मेरे सभी senior है मैं सभी सीखने के कोशिश करता हूँ मैं किसी को target नहीं करा मैं आपको request करो मैं किसी को भी target नहीं करा मैं सिरफ guys आप सभी को बता रहा हूँ आप सभी student मेरे बहुत ज़्यादा valuable और बहुत ज़्यादे important लोगो आप सभी का future बहुत important है मेरे बात सही लगी होगी अगर guys आपको मेरे बाते सही लगी है तो अपने fans सा video जुरूँ शेयर करना जिससे उनको moderation policy की reality पता लग सके और guys वापस में आप सभी को कहा रहा हूँ कि CBSC को मत याद दिलाओ कि CBSC क्या करना है CBSC को मन होगा जो उसको पता है वही करेगा हर सा CBSC अनओफिसली तरीके से देती है तो इस बार भी देगी और guys देखो कई चीज़े होती तो अफिसली नहीं कर सकते जैसे guys में आपको एक बताता हूँ कई चीज़े इनलीगली है कई चीज़े इंडिया गना इनलीगल है लेकिन वह अनओफिसली तरीके से चालू है आपको पता है मेरे इनलीगल है तो भी चालू है अब उसको अपने डिमांड करेगा उसको वापने लीगली चालू करो क्या हो वो हो सकता है पॉसिबल है वो पॉसिबल नहीं है पस पैसे CBSC बंद रखा है इसलिए CBSC ऑफिसली तरीके से नहीं चालू कर सकता इसके पैसे कई साई डिजन है CBSC अपनी सारे कारेण अपने बता चुका है पहले भी अब गईज आप समझो अनओफिसली तरीके से हर साथ मिलते है आपको मोडिरेशन तो इस बार भी मिलेगी तो गईज आप से टैंस मत को ये वीडियो मेरा मेन रीजन साथ कि आप सभी को समझा सकूँ अगर आपको गईज वीडियो में कोई भी कन्फिसली तो स्क्रीइं पे कोंटक्त करो वीडियो में बताईगे वाद आपको सही लगी है तो अपने फैन्स साथ वीडियो जुरू शेयर करना तो दोस्तो इस वीडियो में इतनी अपने फिर मिलेग नेक्स वीडियो में तब तक आप सुपने में रिकर पर और सेव